बदलता हर्याना देख रहे हैं सभी दर्शकों को नमस्कार क्योंकि इस वक्त मैं सुबह की कहूंगा बारा बिच कर पंदरा मिनिट हो चुके हैं एम हो चुका है पी एम से अब तो इस वक्त हम मुझूद हैं दिल्ली के सिंगू बोर्डर पर और जहां पर यह देखिए किसानों ने अपने जो आश्याने हैं जो अपने बसेरे हैं वो बनाए हुए हैं यहां पर देखिए जो रात को पहरा देते हैं वो विलेंटर्स बैठे हैं अपनी ड्यूटी पर जो सारा दिन ड्यूटी देने के बाद रात को भी ड्यूटी देते ह यहां का ध्यान रखते हैं ताकि कोई शेड़ खानी या कोई किसी भी प्रकार की कोई यहां पर कटना ना हो इसके लिए सारी रात यहां पर पहरा देते हैं यह इस तरफ यह पुलिस का एरिया है जहां पर हमारी पुलिस और आर्मी के जो जोवान है वो बैठे हुए है इस वक के दोरान भी जो किसान हैं जो किसानों के बेटे हैं जो एक तरफ बोर्डर पर हैं और एक तरफ आज वो सिंगू बोर्डर पर हैं जो आज तिन रात पहरा देकर अपने इस अंदोलन को बचाये हुए हैं ये देख सकते हो आप वो पहरा लगा कर बैठे हैं ताकि कोई शरारत तत्तव सो रहे किसानों पर किसी भी परकारत की कोई शेड़ खानी ना कर सके यहां पर कोई एववस्था ना हो इसके लिए वो पहरा लगा के बैठे हैं थंडी हवा चल रही है रात के करीबन 12 बज कर 17 मिनिट हो चुके हैं बहुत ही तेज थंडी हवा चल रही है यह आप इस वक्त सिंगू बोर्डर का नजारा देख रहे हैं रात के समय कैसा दिखता है सिंगू बोर्डर दिन में तो आपने देखा होगा सिंगू बोर्डर को और आज हम आपके लिए special रात को दिखा रहे हैं कि सिंगू बोर्डर कैसा दिखता है यह इस तरफ दिल्ली है यह सामने जहां पर दिली पुलिस के जवान और सैना के जवान हैं जो रहते हैं जा बिशाथ indra और ये हर्याना की तरफ है जो स्युक्त किसान मोर्चा का जो बड़ा स्टेज है इस साइड में वो स्टेज है उस साइड में किसान मजदूर संगर्ष कमेटी उसका स्टेज है दोनों तरफ किसान है बीच में पूलिस है पहले यहां से रस्ता था जो बैरिकेट थे वहां से र उसके बाद से यहां पर पूरी बैरिकेटिंग कर दी गई यहां पर बैरिकेट लगा दिये गए और जो कीले हैं यहां पर भी लगाई गई हैं जो यह बैरिकेट लगाए गए हैं ताकि यहां से कोई आरपार ना जा सके यहां से अब किसान दूसरी तरफ कैसे जाते हैं इससे रिलेटिड हमारे बदलता हर्याना यूट्यूब चैनल पर वीडियो भी है फेस्बुक पेज पर भी है हमारे इसी जो पेज पर आप लाइव देख रहे हैं यह सिंगू बोर्डर से लाइव देख रहे हैं आज लाइव इसलिए आये हैं क्योंकि यहां पर 26 जनवरी के बाद लगभग नेट बंद ही हो चुका था और आज शाम को क्रीबन 6 से 7 बजे यहां पर नेट शुरू हुआ है जो नेट की समस्य आ रही थी वो आज खतम हो गई अब नेट चल रहा है यहां पर अच्छी स्पीड आ रही है नेट की इसलिए हम लाइव हैं ताकि आप सभी को जानकरी दे सकें कि जो सिंगू बोर्डर पर नेट बन था वो शुरू हो चुका है देखिए जो किसान है वो अपना धरने के जो पास का स्टेज है वहां पर टिकरी पहरा लगाए हुए बैठे हैं इस तरफ पी किसान बैठे हुए हैं और इधर जो निहंग सिक हैं उन्होंने अपना डेरा डाला हुआ है यह देखि कुडली मानेसर वाला हाईवे है वहां तक कुमते हैं ताकि जो किसान है वो अपनी चैन की नीन्ट सो सके हैं मैं वहीं कहांगा कि सरहद पर भी जो किसानों के बैटे हैं और यहां पर जो सिंगु बोर्डर जो सरकार द्वारा बोर्टर बनाया गया है उस पर भी किसानों के बेटे आज तिन रात बैठे हुए हैं अपना पहरे लगाए हुए हैं 11 डिगरी के करीब तापमान है ठंड बहुत ज़्यादा है ठंडी हवाईं चल रही है अपने दिन में तो बहुत बार सिंगू बोर्टर देखा होगा पर आपको रात की कवरेज दिखा रहे हैं इस वक्त कि कैसा है सिंगू बोर्टर का हाल जो रात को है किस परकार से जो किसान भाई हैं वो रात काटते हैं कि यह नीचे जो पहरेदार हैं वो लगे हुए हैं पहरा देने के लिए गूंपिर के जो पीछे से हैं यहां पर इक्टिविटी बनाए रखने के लिए ताकि जैसे फोन बग्यारा बंद हो जाएं तो उसके लिए इन्होंने वोकी टोकी का प्रयोग करते हैं रात में आपसमे में गूरूप बने हुए हैं उसमें मेंसेज करते हैं कि क्या समस्य काहा पर क्या बात हो रही है कोई भी मिलता है रात को उससे मिली जूली चीजें बताने के लिए गुरूप बने हुए है वाकिटा की बने हुए है तो देखते रही है दिखाते हैं अभी तो आपको यहां की और पस्वीरे यह सिंगु बोर्डर देख रहे हैं आप यह मैं बताना का हुए है यह बीट में पूलिस और जो सैना के जवान ह और पूलिस के जो जो जवान है वो किसानों की तरफ ना है और उसकी तरफ और जो चबीश जनवरी के दिन उने शुरुआत की धिंग्रोड की और जाने सबस्काइल नगी किसान मजदूर संगर्ष कमेटी सतनाम सिंग पन्नु उसके जत्यदार जो कसान रेता है उनका जो सेथ है उस साइड और जो दिल्ली में बढ़ता है जो दिल्ली की तरफ और जो श्योक्त किसान मोर्चा है जहां पर यहां पर है जो दिल्ली के सिंगू बोर्डर कर अर्याणा की तरफ है यह आप देख सकते हैं शुक्त किसान मोर्चा का जो में स्टेज है वह इस तरफ है और यह नीचे आप पहरेदार देख सकते हैं जो दिर्राथ पहरा देते हैं ताकि किसान भाईयों को यहां से गुजरने वाले लोगों को किसी भी परकार की कोई दिक्कत नहीं बहुत दिनों बाद आज लाइव आने का इसलिए मौका मिला क्यूंकि नेट बन था नेट की वेवस्ता ना होने के कारण यहां की लाइव कवरेज नहीं जा रही थी और नीचे से भी आपको लाइव दिखा सकते हैं थे करीबन इस वक्त है मैं टाइम दिखा दो सब्सक्राइब है रात के इस वक्त लगबग 12 बचकर 23 मिनिट हो चुके हैं और थंड बहुत जाद है मैं तो यह कूंगा तेज हुआएं चल रही हैं सद्ध हुआई जहां पर मतली यहां पर खड़ा होना भी मुश्किल है खंड मे पर फिर भी हम आपको दिखा रहे हैं ताकि आपके लिए जो सिंगू बॉर्डर की लाइव कवरेज हम दे सकें यह इस वक्त ना तो कोई चैनल दिखा सकते आपको ना ही कोई और दिखा सकते हैं इसलिए हम स्पैशल आज रास्त को सड़े 12 बजने वाले हैं तो आपको आजा जो अपडेट होगी आपको देते रहेंगे दिखाते हैं आपको और सिंगू बॉर्डर का नजारा आया जो रात का यह हवा का अंदाजा दिखाता हूं आपको यह जंडा आपको लहराता हुआ दिखाई दे रहा होगा देखें कितनी तेजी से जो जंडा है वो लहरा ताकि थंड से बचा जा सके यह देखिए जो पहरेदार हैं वो सकती से अपनी ड्यूटी दे रहे हैं इस तरफ भी पहरेदार बैठे हुए हैं यह देख सकते हैं आप बहुत मुश्किल है रात को यहां पर ड्यूटी देना पर जो किसान हैं उनके होंसले बुलंद हैं वो उसको रोजाना इसी तरह निभाते हैं लगबग 72 से 73 दिन हो गए हैं आज शाय तिहत्रवा दिन हो तो 73 दिन हो गए हैं किसान इसी परकार से सिंगू बॉर्डर पर दिन रात अपना जो संगर्ष है उसको जारी रखे हुए हैं यह इस वक्त आप सिंगू बॉर्डर की तस् movements जो यह इस इसा है यह बीच में पुलिस है उसकी आगे और किसान नेता सतनाम सिंग पन्नू का जो काफिला है जो उनका स्टेज है वह उस तरफ है और यह दिली की तरफ परता है जो यह बीच में नेहं सिख हैं जो एक बाड़ का काम कर रहे हैं ताकि जो पुलीस है वो किस है वो उस साइड ना जा सके वो पुलिस से ना भीड़ जाएं इस कारण जो बीच में है नियंग सिंगों ने अपना डेरा लगा रखाया है और इस तरफ जो स्यूक्त किसान मोर्चा का जो में स्टेज है जहां से आप लाइव देखते हैं जो बड़ा स्टेज है जहां पर दि किमती समान है उन समानों को कोई नुकसान ना पहुंचाए यह पहरेदार आप घूमते दिखाई देख सकते हैं दिन रात पहरा है जो वो कड़ा है ताकि कोई शिरारती ततव अंदोलन को खराब ना कर पाए देखिए होंसले बुलंद है सबसे बड़ी बात जो किसान है उन हैं ताकि हमारे जो देश के नागरिक हैं वो chances हो सके और दूसरी तरफ जो किसान भाई है वो रात को पहरा देकर अपने किसान भाईओं के लिए duty दे रहे हैं ताकि जो किसान भाई हैं वो अपना जो ट्रेलियां हैं जो उन्होंने तम्बू लगा रख ay हैं उन में चैन से हो सकें यह होसले हैं किसानों के जो इतनी कड़ कड़ाती ठंड में भी कम पाती ठंड में भी मझबूत हैं मझबूत एरादे हम इनहीं को कहेंगे और यह संगर्श इसी परकार से चारी रहेगा जबतक जो कृशी कानून है जिने किसान वापिस کرाने के लिए यह हैं जब तक यह वापिस नहीं होते यह जो आप नजारा देख रहे हैं सिंगू बॉर्डर का यह इसी परकार से लगा रहेगा देखिए आगे अगर हो सकता है तो मैं आपको दिखाता हूं और एरिये का जो लाइव है आगे का और बाकी बादचीत भी करना चाहेंगे अगर बाकी यह देखिए इस वक्त जो अनॉंस्मेंट हो रही है छोटी छोटी सी जो यहां के कोई यहां पर इस वक्त रात के जो अन्धेरा है इसमें किसी को भी बाहर गुमने की इजाज़त नहीं है क्योंकि कौन शरारती तत्व है कौन इस वक्त किसान है किसी को कोई मालूम नहीं है इसलिए रात के समय जो यहां का पहरा है वो कड़ा होता है ताकि कोई भी यहां पर शिरारती तत्व किसी भी परकार की कोई हरकत ना कर सकते हैं यह लाइव तस्वीर है आप सिंगू बोटर से देख रहे हैं बदलता हर्याना पे लगबग जो समया है जो समय की सुईया है वो सड़े 12 बजकर 30 मिनट की और बढ़ रही हैं कुछ ही देर में 12 बजकर 30 मिनट हो जाएंगे लगबग हमें भी 15 मिनट हो जाएंगे आप से जुड़े हुए तो मैं यही कूँगा जो सिंगू बोटर का हाल है आप जरूर शेयर करें ताकि सभी तक सिंगू बोटर को जो रात का पहरा लगता है वो पहुंच सके यह देखिए आप कनेक्टिविटी बनाने के लिए जो देखिए इस परकार से भी जो वो लेंटर्स हैं वो गेड़े ल निरे वोकी-टोकी का प्रयोक किया जाता है वर्टसेप ग्रूप बने हुए हैं ताकि कोई भी घटना है वो रात के समय क्योंकि कहते हैं जो चोर होते हैं वो रात के अंधेरे में आते हैं तो उन चोरों से बचने के लिए जो यह टिकरी पैरा है लगाया जाता है और यही तेज हवा है जो सर्दी की जो तेज हवा है ठंड में जो कम पादे ठंड वो ठंड है इस वक्त और यहां का टंपरेचर भी लगबग 11 से 11 डिगरी है 11 डिगरी से कम ही है देखिए इतनी ठंड के बावजूद भी जो किसान है वो बैठे हुए हैं पहरा दे रहे हैं यह अब एक वैन आरही है जिस पर announcement कि जा रही है शरारती तत्वों से बचे रहें देखिए जो किसान भाई हैं वो जाग रहे हैं जो वोलेंटर्स हैं जो किसान भाई हैं वो अपनी ड्यूटी से हम दे रहे हैं उन्हें किसी के पहरे की जुरूरत नहीं है वो खुद ही पहरेदार है देखिए यह जो पहरेदार है वो चल दिया है अपनी स्कूटी लेके देखे यहां पर एक व्यक्ति आया था जिसने यह बोर्डर पार्क करना था उसे special बोर्डर पार्क कराने के लिए यह शुरू से वैन आई यह देखे यह आप सामने देख सकते हैं इस वक्त यह वैन आई यह announcement करते हुई उस व्यक्ति को जो पहचान उसने बताई होगी अपनी उसके बाद उसको border park कराने के लिए जो रात का समय है यहां से जो गुजरते हैं मुसाफिर कोई ज़्यादा लेट हो जाता है कोई जैसे भटक जाता है तो उसको border park कराने के लिए भी जो will interest है वो रात के समय एक्टिव रहते हैं देखिए सामने उसको border park कराया जा रहा है इस तरफ तो वो जानी सकते क्योंकि जो बैरिकेट है वो ज़्यादा वो लगा दी गई है तो उसके लिए वहां से एक किसानों ने स्वेहम एक रस्ता बनाया है उसकी वीडियो आपको यूट्यूब बे हमारा जो चैनल है बदलता हर्याना के नाम से उससे मिल जाएगी वो देखिए वो विलेंटर्स उसको छोडने जा रहे हैं यहां से वो निरेला की तरफ होता हुआ दिल्ली निकल जाएगा यह एक वैन आपको आती दिखाई दे रही होगी जिसमें किसान भाई ड्यूटी दे रहे हैं देखिए लगातार जो किसान भाई हैं वो जूटे हुए हैं जो सिंगू बोर्डर है यहां पर जो किसान है देखिए देखिए जो सेवादार हैं जो विलेंटर्स हैं वो लगे हुए हैं दिन रात इसी परकार से वो अपना धरना है वो जारी रखे हुए हैं देखिए यह सिंगु बॉर्डर की अब तस्वीरे देख रहे हैं लाईव आप इस वक्त देख सकते हैं सिंगु बॉर्डर से देखे रिपोर्ट लेते हुए कि यहां पर सब ठीक ठाक है आप उसमें किनेक्टिविटी बना रखी है पूरा नेटवर्क स्थापित कर रखा है ताकि किसी भी परकार की जो किसान भाई हैं उनको दिक्कत नाई इसी परकार हम आपसे जुडे रहेंगे कल भी अगर हो सका तो हम आपके बीच में और जादा लेट दो से तीन बजे के करीब अगर संभव हो पाया तो हम नीचे से आपको जो पहरेदार हैं उनसे बातचीत करवाएंगे और उनसे मिलवाएंगे तो देखते रहें बदलता है कैमरामेन रेजेंदर सिंग के साथ पुपेंदर कंपोज सिंगु बोर्डर धन्यवाद